Realme ने अपनी Realme 9 सीरीज में एक नया स्मार्टफोन Realme 9i launch किया है। इस कम दाम में आने वाले 5G फ़ोन में भी कलर शिफ्ट डिज़ाइन है। कंपनी के अनुसार ये CD के जैसा है। पहले फिल्म देखने के लिए जो आप CD लाते थे, वो लाइट पड़ने पर जैसे चमकती और रंग बदलती थी, इसका डिज़ाइन भी वैसा ही है। इस स्टाइलिश फ़ोन में octa core MediaTek Dimensity 810 processor, 90 hertz FHD display, 50 MP का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप और की बैटरी है। Realme ने यहाँ काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन का चयन किया है। कंपनी ने इसे CD डिज़ाइन का नाम दिया है और आईफोन की तरह यहाँ डिस्प्ले कर्व नहीं, बल्कि फ्लैट डिज़ाइन के साथ आई है। स्मार्टफोन में पिछली तरफ एक लाइट और रिफ्लेक्ट होने वाला टेक्सचर डिज़ाइन है। इस चमचमाते बैक पैनल के कारण लोगों के भी इसे हमारे हाथों में नोटिस किया। ये रियर पैनल काफ़ी ग्लिटरी है और देखने में एक प्रीमियम लुक देता है। हालांकि इसके साथ सबसे बड़ी समस्या ये है कि आसानी से धूल और फिंगरप्रिंट को पकड़ता है। इस एक समस्या को नज़रअंदाज करें तो Realme 9i 5G एक स्लिम और एक सौ सतासी ग्राम के साथ एक हल्का स्मार्टफोन है। 8.1 मम थिकनेस के साथ ये हाथ में पकड़ने में भी आरामदायक है। Realme 9i 5G में यहाँ कंपनी ने कैमरा मॉड्यूल को अलविदा कह दिया है। पीछे की तरफ आपको अलग अलग कैमरा लेंस नजर आएंगे, जिनमें दो बड़े हैं और एक थोड़ा छोटा है। इसके अलावा पिछली तरफ केवल Realme की ब्रांडिंग नजर आएगी। Realme 9i 5G में 6.6 इंच की LCD display full HD resolution के साथ मिलेगी। इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के कारण स्क्रॉलिंग भी स्मूथ हो जाती है। इंस्टाग्राम और ट्विटर जैसी ऐप्स को हमने यहाँ इस्तेमाल किया और स्क्रॉलिंग स्मूथ थी। साथ ही 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट के साथ ये फ़ोन आपको हर टच का रिस्पांस तेज़ी से देता है। हालांकि इन सब अच्छी चीज़ों के अलावा ब्राइटनेस एक चीज़ है जो इस फ़ोन में अच्छी नहीं है। Realme 9i 5G 400 nits brightness के साथ आता है। Realme 9i 5G में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। इसमें पाँच शून्य एम पी का मुख्य कैमरा, दो एम पी के मैक्रो सेंसर और दो एम पी के डेप्थ सेंसर के साथ दिया गया है। इनमें से प्राइमरी पाँच शून्य एम पी का कैमरा दिन की रोशनी में काफ़ी अच्छी तस्वीरें लेने में सक्षम है। यहाँ मैक्रो और डेप्थ सेंसर का इस्तेमाल हमने बहुत ज़्यादा नहीं किया है, लेकिन जितने भी शॉट लिए हैं उनमें ऑटोफोकस की कमी दिखती है, मगर कीमत के अनुसार शायद ये सही ही है। सेल्फी कैमरा की बात करें तो Realme 9i 5G में फ्रंट पर 8 MP का सेल्फी सेंसर है जो ठीक-ठाक काम करता है। इससे ली गई फोटो साफ नजर आती है, स्किन टोन भी प्राकृतिक लगती है और फोकस भी अच्छा है। ये सेल्फी सेंसर दिन के समय में अपना काम ढंग से कर पाता है।
Realme 9i 5G में octa core MediaTek Dimensity 810 5G chipset है। रोज़ के सभी काम इस पर आप स्मूथली और तेज़ी से कर पाएंगे, जैसे कि सोशल मीडिया ऐप्स का इस्तेमाल, हल्की गेमिंग, मल्टीटास्किंग ईटीसी। ये डिवाइस हल्के गेम जैसे कैंडी क्रश, टेम्पल रन के लिए काफ़ी अच्छा है। हालांकि हीबी गेम जैसे कॉड भी इस पर चलता है, लेकिन कुछ समय के बाद फ़ोन गर्म होने लगता है और हाई फ्रेम रेट और ग्राफिक्स के साथ लैग भी दिखने लगते हैं। सॉफ्टवेयर की बात करें तो Realme 9i में Android 12 के साथ Realme UI 3.0 है। यहाँ ये UI इस बार ब्लोटवेयर से भरी हुई है और एड्स भी काफ़ी हैं। साथ ही कुछ पर्सनलाइजेशन और कस्टमाइजेशन के अच्छे ऑप्शन भी हैं, लेकिन ब्लोटवेयर वाली खामी को भर नहीं सकते। Realme 9i 5G में की बैटरी है और ये भी इसके खास फीचरों में से एक कही जा सकती है। अच्छे खासे हैवी इस्तेमाल के बाद भी ये बैटरी एक दिन आराम से चल गई। हालांकि फास्ट चार्जिंग इस फ़ोन में बहुत अच्छी नहीं है। फ़ोन में बॉक्स के साथ आपको 18 डब्ल्यू का चार्जर मिलता है, जिसके साथ इसे शून्य से 100 प्रतिशत तक चार्ज होने में लगभग दो घंटे का समय लग जाता है। अब जहां कई किफ़ायती फ़ोन भी 33 डब्ल्यू चार्जर के साथ आ रहे हैं। Realme 9i 5G एक अच्छा और किफ़ायती 5G स्मार्टफोन है। इसमें एक शानदार डिज़ाइन के साथ अच्छा चिपसेट, स्टोरेज और बड़ी बैटरी जैसे फीचर मौजूद है। हालांकि यहाँ यूज़र इंटरफेस ब्लोटवेयर से भरा हुआ है, लेकिन एक बीस हज़ार रुपये से नीचे के डिवाइस में हमें स्मूथ हैवी मोबाइल गेम की अपेक्षा भी नहीं रखनी चाहिए और हल्के सभी गेम इस पर आराम से चल सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये के बजट में डिज़ाइन और कुछ फीचरों के लिए आप इस फ़ोन को ज़रूर देख सकते हैं। Hope you enjoyed and like this video. Don't forget to subscribe the channel to get latest information about the gadgets. Thank you.